सभी को नमस्कार। कक्षा दस विज्ञान विषय की अपन चर्चा कर रहे थे। सेकंड लेसन अपना चल रहा था। सेकंड लेसन के दो वीडियो कंप्लीट हो चुके थे। देखो, अपनी चर्चा जहाँ समाप्त हुई थी या जिस बिंदु पे अपन चर्चा कर रहे थे वो क्या था? आहार नाल। आहार नाल बोल दो या फिर अपन कह सकते हैं पाचन तंत्र से संबंधित अंग, एक ही बात है। क्योंकि आहार नाल का मतलब जहां से भोजन जाता है, आहार को, आहार का तो मतलब क्या हो गया? भोजन। और शरीर के जिन अंगों से होकर भोजन जाएगा वो क्या हो जाएगा? आहार नाल। और जहां से भोजन जाएगा वहीं पे क्या होगा? भोजन का पाचन होगा। तो पाचन तंत्र से संबंधित अपन अंगों की चर्चा कर रहे थे। टोटल मिलाकर अंग कितने थे? सात। सात अंग थे और तीन ग्रंथियां थी। तो तीन ग्रंथियों की अपन बाद में चर्चा करेंगे। अंगों की चर्चा चल रही थी। पहला अंग मुख, दूसरा ग्रसनी, तीसरा ग्रास नली, चौथा क्या था? अमाशय, और पांचवा क्या था? छोटी आंत। उसके बाद में क्या था? छठे नंबर पे अपन ने लिखा था क्या? बड़ी आंत। और बड़ी आंत के बाद में लिखा था अपन ने क्या? गुदा। अब इन सात अंगों में से मुख की चर्चा हो चुकी थी अपनी, ग्रसनी की चर्चा हो चुकी थी, ग्रास नली की अपनी चर्चा हो चुकी थी। इसके बाद में आगे अपन आज प्रारंभ करेंगे क्या? अमाशय। तो एक बार संरचना आप दोबारा दिमाग में लाना। <clears throat> जैसे ये ग्रास नली थी, इधर बना देते हैं थोड़ा। इससे पहले तक तो मुंह वाली संरचना तो पिछले वीडियो में अपनी कंप्लीट हो ही चुकी थी। जैसे मुख से अपन ने भोजन ग्रहण किया, यहाँ पे ग्रसनी स्थित होती है। ग्रसनी के बाद में भोजन कहाँ जाता है? ग्रास नली में जाता है। तो ये हो गई क्या? ग्रास नली। इसकी चर्चा लास्ट वीडियो में कंप्लीट हो चुकी थी। ग्रास नली के बाद में कौन सा अंग आएगा? अमाशय। तो ये ग्रास नली के बाद में पाचन से संबंधित कौन सा अंग आ जाता है? अमाशय आ जाता है। अब अमाशय के बाद में <clears throat> चलो अमाशय के बाद वाली चर्चा बाद में करेंगे, पहले अमाशय देख लेते हैं। ये तो अपनी ग्रास नली थी। अमाशय को अपन ने तीन भागों में बांटा था। ये ग्रास नली, इसकी चर्चा कंप्लीट हो गई थी। अब ये जो अमाशय है, अमाशय का पहला भाग तो क्या कहलाता है? कोर्डियक कहलाता है। नाम अपन पहले लिख चुके थे। अमाशय का दूसरा भाग क्या कहलाता है? फंडिस कहलाता है। और अमाशय का तीसरा भाग क्या कहलाता है? पाइलोरस कहलाता है। इस अमाशय की अब अपन क्या करेंगे? चर्चा। तो सुनते जाना।
तीसरे नंबर, वो सॉरी चौथे नंबर पे आपको हेडिंग क्या डालनी है? अमाशय। ये ऊपर वाले को मिटाई देते हैं क्योंकि ऊपर वालों की चर्चा तो हो ही चुकी, मुख की चर्चा ग्रसनी की हो चुकी, ग्रास नली की हो चुकी, अब बचे हुए अंगों की अपने को चर्चा करनी है। तो पाचन तंत्र से संबंधित चौथा अंग क्या है? अमाशय। क्या लगता है आपको? अपन देखो सिंपल ये बात तो लिख ही सकते हैं ना कि पाचन तंत्र में ग्रास नली के बाद में क्या स्थित है? अमाशय स्थित है। या फिर इसको अपन और भी अच्छा तरीके से लिखें तो <clears throat> ग्रास नली अमाशय के बारे में चर्चा होगी, अमाशय के बाद में क्या आती है? छोटी आंत आती है। तो सिंपल अपन ये लिख सकते हैं कि अमाशय ग्रास नली व छोटी आंत के मध्य स्थित होता है। एक थैले की तरह लग रहा है कि नहीं लग रहा आपको? थैला जिसमें आराम से कोई सामान अपन रख सकते हैं। तो इसमें सामान के रूप में इस थैले में क्या रखा जाता है? भोजन रखा जाता है। ध्यान रखना, एक से तीन लीटर तक भोजन इसमें संग्रहित रखा जा सकता है। ये बात भी अपने को लिखनी है कि यह एक थैलेनुमा संरचना है जिसमें एक से तीन लीटर तक भोजन संग्रहित रखा जा सकता है। अंग्रेजी में जो अक्षर आते हैं ए बी सी डी वाले, उसमें किसकी तरह लग रहा है? जे की तरह। किसकी तरह लग रहा है? जे की तरह लग रहा है। तो ये सिंपल सी बातें पहले अपने को लिखनी है इसमें। तो सबसे पहली बात तो किस किस के मध्य? ग्रास नली हुए छोटी आंत के मध्य। यह है ग्रास नली व छोटी आंत के मध्य स्थित होता है, मध्य स्थित होता है। अगली बात, यह एक जे आकार की थैलेनुमा संरचना है जिसमें एक से तीन लीटर तक भोजन संग्रहित रखा जा सकता है। यह जे आकार की एक थैलेनुमा संरचना है जिसमें लगभग जिसमें लगभग एक से तीन लीटर भोजन, भोजन कह दो चाहे आहार कह दो, भोजन संग्रहित किया जा सकता है। ये तो सिंपल सी इसकी जानकारी। फिर अपन बात करेंगे अमाशय के तीन भाग होते हैं, <clears throat> कार्डियक, फंडिस और पाइलोरस। अगली बात लिखेंगे अपन क्या?
अमाशय के तीन भाग होते हैं। अब देखो, अगर आपने तीन भाग नाम याद रख लिए ना, उसके बाद बहुत सिंपल है याद करना। कार्डियक में अपन एक लाइन लिखेंगे, क्या लिखेंगे? यह अमाशय का वह भाग है जो ग्रास नली से जुड़ा रहता है। सिंपल कार्डियक के बारे में। फंडिस में क्या लिखेंगे? यह अमाशय का वह भाग है जो कार्डियक व पाइलोरस के मध्य स्थित होता है। पाइलोरस में क्या लिखेंगे? यह अमाशय का वह भाग है जो छोटी आंत से जुड़ा रहता है। यह वह भाग है जो ग्रास नली से जुड़ा रहता है, और इसमें लिखेंगे यह वह भाग है जो छोटी आंत से जुड़ा रहता है, और यह वह भाग है जो कार्डियक और पाइलोरस के मध्य स्थित होता है। बस एक एक सिंपल सी लाइन। क्या है कि यहाँ से अपने को आसानी से याद हो जाएगा, लेकिन जब अपन लिखते हैं, हो सकता है जरूरी थोड़ी है एग्जामिनर अपने से चित्र बनवाए, डायरेक्ट अमाशय का वर्णन भी तो पूछ सकता है ना। तो वर्णन पूछे तो अपने को पता रहना चाहिए कि कौन सा अंग अमाशय का कहाँ स्थित है। पहला भाग तो क्या, कार्डियक। इसमें एक लाइन लिख देना, यह अमाशय का वह भाग है जो ग्रास नली से जुड़ा रहता है, जुड़ा रहता है। फिर दूसरा भाग क्या लिखेंगे अपन, फंडिस। इसमें लिख देना यह अमाशय का वह भाग है, भाग है जो कार्डियक व पाइलोरस के मध्य स्थित होता है, जो कार्डियक व पाइलोरस के मध्य स्थित होता है, के मध्य स्थित होता है। और तीसरा भाग कौन सा है, पाइलोरस। यह अमाशय का वह भाग है जो किससे जुड़ा रहता है, क्योंकि इसके बाद में क्या आ जाएगी, छोटी आंत, जो छोटी आंत से जुड़ा रहता है। ये अमाशय की चर्चा होगी। अमाशय पाचन अंगों में एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है। अगर पाचन अंगों से मैं सबसे महत्वपूर्ण अंगों की अपन चर्चा करेंगे, जो अलग से चर्चा करें, अगर अपन बात करें अलग से जो पूछे जा सकते हैं, या तो देखो संपूर्ण पाचन तंत्र के अंग पूछ लिए जाएं सबका वर्णन, तब तो बड़ा प्रश्न बन ही जाता है। अलग से अमाशय के बारे में पूछा जा सकता है, छोटी आंत के बारे में और बड़ी आंत के बारे में। ये तीनों आज के वीडियो में तीनों की चर्चा होगी, तीनों ही काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो अमाशय के बारे में पूछा जाए तो आप ये बात इसमें लिख देना। और अमाशय के बाद में अब अपन चर्चा करेंगे छोटी आंत। थोड़ा ऊपर बना लेते हैं इसको दोबारा यार। ये ग्रास नली थी, ये क्या हो गया, अमाशय हो गया। अब ग्रास नली अमाशय, अमाशय के बाद में अगला क्या आएगा, पांचवें नंबर पे अपन बात करें तो क्या, छोटी आंत। यहां से छोटी आंत स्टार्ट हो गई। छोटी आंत के बारे में मैंने आपको बताया था कि जैसे तुम्हारी इच्छा हो वैसे कुंडलियों के रूप में इसका चित्र बना देना, क्योंकि इसकी एकदम फिक्स संरचना बनाना मुश्किल है, ये कहीं किधर से कहीं घुसी हुई रहती है। बस ये ज़रूर ध्यान रख लेना कि एक नलिका के रूप में बनाना है इसको कैसे। ये लो, हालांकि नलिका के रूप में ना भी बने ना तो भी इतना घुमा देना इसको कि कॉपी चेक करने वाले को पता भी ना चले कि ये नलिका बना रखी है कि वैसे ही लाइनें खींच रखी हैं। ये लो, ये क्या हो गई, छोटी आंत हो गई। अब <clears throat> नाम तो इसका छोटी आंत है, इसका मतलब ये मत समझ लेना कि ये छोटी होगी। आहार नाल का सबसे लंबा भाग क्या होता है, छोटी आंत होता है। संपूर्ण आहार नाल जिसमें अपन सात अंगों को लेकर चर्चा करते हैं, उन सात अंगों में आहार नाल का सबसे लंबा या सबसे बड़ा भाग कौन सा होता है, छोटी आंत होता है, जिसकी लंबाई लगभग सात मीटर होती है। अपना एक मानव शरीर की लंबाई देखें तो लगभग डेढ़ मीटर के आसपास होती है। अब इस डेढ़ मीटर के शरीर में सात मीटर की ये पाइप कैसे आती होगी, तो सीधी की सीधी तो आ नहीं सकती। इसका मतलब यह कुंडलित अवस्था में पाई जाती है। तो अब इसको लिख लेते हैं अपन थोड़ा बहुत।
यह आहार नाल का सबसे लंबा भाग है। यह आहार नाल का सबसे लंबा भाग है, जिसकी लंबाई लगभग सात मीटर होती है। सात मीटर होती है। अब इतनी लंबी होगी तो किस अवस्था में आएगी? कुंडलित अवस्था में आएगी। यह कुंडलित अवस्था में रहती है। अब इतनी लंबी है तो सात अंगों में भोजन का सबसे ज्यादा पाचन कहाँ होगा? छोटी आंत में ही होगा। समझ गए बात? देखो, हम जो भोजन लेते हैं, ग्रहण करते हैं, उसका पहले तो पाचन होता है, मतलब जो भी जटिल भोज्य पदार्थ हैं, प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट, खनिज लवण, जल, विटामिन, जो भी अपन भोजन के माध्यम से हमारे शरीर में ग्रहण करते हैं, जटिल अवस्था में होते हैं। भोजन इन जटिल अवस्थाओं के भोजन को ग्रहण नहीं कर पाता। हमारा शरीर के जो शरीर में जो अंग आते हैं, पाचन तंत्र से संबंधित अंग आते हैं, वो इन जटिल भोजन को सरल भोजन में बदलता है। समझ गए बात? तो जटिल भोजन को सरल भोजन में बदलना तो क्या कहलाता है? पाचन कहलाता है। और पाचन के बाद इसका अवशोषण होता है, मतलब शरीर इसका अवशोषण करता है ताकि ये ब्लड के माध्यम से जो भोजन है शरीर के विभिन्न अंगों तक या शरीर की विभिन्न कोशिकाओं तक पहुंच सके। तो भोजन का सबसे ज्यादा पाचन भी छोटी आंत में होता है और भोजन का सर्वाधिक अवशोषण भी कहाँ होता है? छोटी आंत में ही होता है। एक नंबर का अलग से भी प्रश्न पूछा जा सकता है, आहार नाल के किस भाग में भोजन का सर्वाधिक पाचन व अवशोषण होता है? तो किस भाग में होता है? छोटी आंत में होता है। भोजन का सर्वाधिक पाचन व अवशोषण छोटी आंत में ही होता है। समझ गए बात? अब छोटी आंत के भी अपन ने कितने भाग देखे थे? तीन भाग देखे थे जब अपन ने डायग्राम बनाया था इसका। तो अब अपन तीनों की चर्चा कर लेंगे। छोटी आंत के तीन भाग हैं, कौन कौन से? ड्यूडिनम, जेजुनम, इलियम। देखो कुछ बच्चों की ये भी है दिमाग में कि सर ये इंग्लिश वर्ड हैं तो हम तो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं, तो इंग्लिश में वहाँ लिखेंगे तो क्या चल जाएगा क्या? देखो मैंने कंप्लीट एसएसटी का सिलेबस करवाया था, शायद ही कहीं मैंने इंग्लिश वर्ड काम में लिया होगा।
कंप्लीट आपको बोर्ड पे लिखवाने में और समझाने में हर जगह हिंदी वर्ड काम में लिया था। कौन से सब्जेक्ट में? साइंस, वो सॉरी एसएसटी सामाजिक वाले सब्जेक्ट में। लेकिन साइंस में क्या है कि बहुत से वर्ड, ज़्यादातर जो टर्म हैं, जो वर्ड हैं, वो मोस्टली इंग्लिश में प्रयोग किए जाते हैं, इंग्लिश वर्ड ही इसके ज़्यादा प्रसिद्ध होते हैं। तो हिंदी वर्ड की बजाय आप यहाँ ये जो मैं जो इंग्लिश में ज़्यादा प्रचलित हैं वहाँ मैं इंग्लिश वर्ड ही काम में ले रहा हूँ। आप बेझिझक होके, क्योंकि कॉपी चेक करने वाले को भी क्या है कि प्रचलन की भाषा में या इंग्लिश वर्ड ज़्यादा काम में लिए जाते हैं। इंग्लिश वर्ड तो सौ परसेंट पता होंगे, हो सकता है कॉपी चेक करने वालों को हिंदी वर्ड में थोड़ा कंफ्यूज हो जाए। तो आप इंग्लिश वर्ड यहाँ लिख देना और दिमाग में रखना मत कि हम हिंदी मीडियम के बच्चे हैं तो इंग्लिश में लिख सकते हैं क्या। तो छोटी आंत के तीन भाग हैं। पहला तो ड्यूडिनम, एक एक की अपन चर्चा कर लेते हैं। ड्यूडिनम था और दूसरा आएगा जेजुनम, तीसरा इलियम। चित्र बनाया था तब मैंने आपको बताया था कि छोटी आंत का ये जो शुरुआती वाला भाग है ना, ये थोड़ा ज़्यादा डार्क कलर से कर देना, थोड़ा अलग नजर आए। ये भाग तो क्या हो जाएगा, ड्यूडिनम। समझ गए बात। बीच वाला भाग क्या हो जाएगा, इलियम, वो सॉरी जेजुनम, और लास्ट वाला भाग जो है वो क्या हो जाएगा, इलियम। समझ गए बात। तो ये वाला भाग क्या है, ड्यूडिनम। तो इसमें अपन ये लिखेंगे, ड्यूडिनम में क्या लिखेंगे, यह छोटी आंत का प्रारंभिक भाग है तथा सबसे छोटा भाग है, जो किससे जुड़ा रहता है, अमाशय से जुड़ा रहता है। सिंपल, किससे जुड़ा हुआ है ये, अमाशय से जुड़ा हुआ है। तो यह छोटी आंत का पहला व सबसे छोटा भाग है जो किससे जुड़ा रहता है, अमाशय से जुड़ा रहता है। ये तो चर्चा हो गई किसकी, ड्यूडिनम की। ड्यूडिनम में एक वर्ड आपको और लिखना है, भोजन का यहाँ क्या होता है, पाचन होता है विभिन्न एंजाइमों की सहायता से। यहाँ विभिन्न एंजाइमों की सहायता से भोजन का पाचन होता है।
समझ गए बात? ड्यूडिनम के बाद में दूसरा छोटी आंत का दूसरा भाग क्या आता है? जेजुनम। तो अपन ये लिख देंगे, यह है छोटी आंत का मध्य का भाग है। देखो यहाँ ड्यूडिनम में तो क्या हुआ, भोजन का पाचन। अब पचे हुए भोजन का यहाँ जेजुनम में क्या होगा, अवशोषण होगा। तो यह छोटी आंत का मध्य का भाग है और यहाँ भोजन का अवशोषण होता है। यह छोटी आंत का मध्य का भाग है, यहाँ ड्यूडिनम द्वारा पचित भोजन, मतलब भोजन का पाचन तो कहाँ हो गया था, ड्यूडिनम में। ड्यूडिनम द्वारा पचित भोजन का क्या होता है, अवशोषण होता है। अब इसका स्क्रीनशॉट ले लो, थर्ड पार्ट ऊपर से मैं मिटाऊंगा और तीसरा फिर लिखेंगे क्या है, इलियम। छोटी आंत का ही तीसरा भाग क्या है, इलियम। तो अपन ये लिख सकते हैं ये छोटी आंत का अंतिम तथा सबसे बड़ा भाग होता है। यह है छोटी आंत का अंतिम तथा सबसे बड़ा भाग होता है। अब इलियम तो लास्ट अंतिम भाग हो गया, अब इसके बाद में बड़ी आंत शुरू हो जाएगी। तो यह इलियम किससे जुड़ा रहता है, बड़ी आंत से जुड़ा रहता है। भाग होता है जो बड़ी आंत से जुड़ा रहता है, जो बड़ी आंत से जुड़ा रहता है। इलियम में भी क्या होता है, भोजन का अवशोषण होता है। देखो ड्यूडिनम में तो भोजन का पाचन हुआ और जेजुनम और इलियम में क्या होता है, भोजन का अवशोषण। यहां भी भोजन का अवशोषण होता है। अब एक बार तीनों के बारे में सुनना।
पहला भाग ड्यूडिनम सबसे छोटा है, पहला है और सबसे छोटा है। यह दूसरा भाग है, थोड़ा सा बड़ा है। ये अंतिम भाग है और सबसे बड़ा भाग है। एक बात तो ये, यह पहला भाग है तो अमाशय से जुड़ा हुआ होगा, यह लास्ट भाग है तो बड़ी आंत से जुड़ा हुआ होगा। समझ गए बात? दूसरी बात ये। तीसरी बात, ड्यूडिनम में तो भोजन का पाचन होता है और इन दोनों में जेजुनम और इलियम में भोजन का क्या होता है? अवशोषण होता है। और इसी के साथ आपकी छोटी आंत कंप्लीट। अब इसके बाद में छठवां क्या है? बड़ी आंत। अब देखो यहां भोजन आ गया, अब यहां क्या आ गई? बड़ी आंत आ गई। ये क्या है? बड़ी आंत। समझ गए? बड़ी आंत बताओ दोनों में से आपको छोटी आंत ज्यादा बड़ी लग रही है बड़ी आंत ज्यादा बड़ी लग रही है? बड़ी आंत तो सिंपल सा है, यहाँ से लेके यहीं तक तो है ना, छोटी आंत के तो कितने घेरे हैं। तो बड़ी आंत छोटी आंत की बजाय छोटी होती है। समझ गए बात? लंबाई की बात करें तो अपन बड़ी आंत छोटी होती है, छोटी आंत बड़ी होती है। फिर चौड़ाई की बात करें तो चौड़ाई किसकी ज़्यादा नजर आ रही है? बड़ी आंत की। तो चौड़ाई छोटी आंत की बजाय बड़ी आंत की क्या होती है? ज़्यादा होती है। सिंपल सा परिचय सबसे पहले अपन यही देंगे। तो छठे नंबर का अंग क्या आ गया? बड़ी आंत। तो इसमें पहले तो आप ये लिख देना, यह है छोटी आंत की तुलना में क्या होती है? छोटी होती है, लेकिन इसकी चौड़ाई छोटी आंत से अधिक होती है। इसकी चौड़ाई छोटी आंत से अधिक होती है। अब एक मुख्य बात, जो भी पोषक पदार्थ अपन भोजन में ग्रहण करते हैं, कई बार अपन नाम ले चुके हैं उनका, प्रोटीन, विटामिन, वसा, कार्बोहाइड्रेट, जल, खनिज लवण। तो इन पोषक पदार्थों में जो जल और खनिज लवण है, इसका सबसे ज़्यादा पाचन कहाँ होता है? बड़ी आंत में होता है। अलग से एक नंबर का प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि बड़ी आंत में सर्वाधिक पाचन किसका होता है? जल व खनिज लवण का। तो इसमें आप दूसरी बात लिखोगे, यहाँ जल व खनिज लवण का सर्वाधिक पाचन होता है। सॉरी, पाचन क्या है यहाँ तो लास्ट में अवशोषण होगा। यहाँ क्या होता है? अवशोषण होता है। जल व खनिज लवण का सर्वाधिक अवशोषण होता है। अब देखो क्या होता है, जैसे ये लास्ट बड़ी आंत आ गई, हो सकता है नहीं दिखाई दे, जैसे ये बड़ी आंत आ रही है ऐसे घूम के, भोजन का जितना भी पाचन हो चुका था हो चुका है, जितना भी भोजन का अवशोषण हो चुका है हो उतना कंप्लीट हो गया। लास्ट अपन ने क्या लिखा था? गुदा, यही तो लिखा था ना पाचन तंत्र से संबंधित अंग। तो गुदा में तो वैसे भी कोई पाचन नहीं हो सकता। यहां तक देखो जल व खनिज लवण का सर्वाधिक अवशोषण होता है और कंप्लीटली जो अवशोषण हो चुका रहता है ना वो हो गया कंप्लीट यहाँ तक। उसके बाद जो भी अपचित भोजन रहता है जिसका हमारा शरीर पाचन नहीं कर पाता, जिसे अपन अपशिष्ट भोजन कहते हैं, वो अपशिष्ट भोजन या अपन कह सकते हैं इसके बाद जो भी अपचित भोजन रहता है वह गुदा के माध्यम से शरीर से बाहर त्याग दिया जाता है। समझ गए बात? तो वो छोटी बड़ी आंत के बाद में गुदा आ गया और गुदा से अपचित भोजन बाहर। इसके बाद अपचित भोजन को भोजन को गुदा से बाहर निकाल दिया जाता है, बाहर निकाल दिया जाता है। ये क्या हो गई? बड़ी आंत। अब देखो लास्ट जो अंग था ना गुदा वाला, उसके बारे में चर्चा नहीं करते अपन, छह अंगों की चर्चा करते हैं, लिखने में सात अंग लिखते हैं क्योंकि गुदा के माध्यम से तो जो अपशिष्ट पर भोजन है वो बाहर निकल चुका। अब इस बड़ी आंत के भी कितने भाग हैं? तीन। तो उसकी चर्चा कर लेते हैं। बड़ी आंत के तीन भाग हैं। कौन कौन से? सीकम, कोलम और रेक्टम। तो सबसे पहला सीकम। अब यहां थोड़ा ध्यान देना, ये वाला जो हिस्सा है ना बड़ी आंत का, ये वाला हिस्सा क्या कहलाता है? सीकम कहलाता है। एक लाइन लिखेंगे अपन सीकम में क्या, यह बड़ी आंत का प्रारंभिक भाग है जो छोटी आंत से जुड़ा रहता है। यह बड़ी आंत का पहला भाग है जो छोटी आंत से जुड़ा रहता है। ये तो किसकी चर्चा हो गई? सीकम की। अब बचे क्या? कोलम और रेक्टम। एबीसी वाले पोर्शन में लिख रहे थे अपन इसको। ए तो हो गया सीकम, बी क्या है? कोलम। अब देखो एक लाइन इसमें लिख देता हूं, उसके बाद समझाता हूं। यह है बड़ी आंत का सबसे बड़ा भाग है जो उल्टे यू आकार का होता है, उल्टे यू आकार का होता है। कोलम को चार भागों में बांटा जा सकता है। बहुत सिंपल है, एक बार में याद हो जाएगा। आरोही, अवरोही, ओ सॉरी, आरोही के बाद में अनुप्रस्थ और उसके बाद में लेंगे क्या अपन? अवरोही। आरोही हो गया, अनुप्रस्थ हो गया और फिर क्या आएगा? अवरोही और उसके बाद में सिग्माकार। अब समझना इसको, ये बड़ी आंत, बड़ी आंत का पहला भाग तो क्या हो गया था? सीकम, तो ये तो हो गया सीकम।
यहाँ से लेकर यहाँ तक बड़ी आंत का ये वाला भाग क्या कहलाता है? कोलम कहलाता है। समझ गए बात? अब बताओ बड़ी आंत का सबसे बड़ा भाग हुआ कि नहीं हुआ कोलम? यू अपन ऐसे लिखते हैं और उल्टा यू अपन ऐसे लिख देते हैं, तो इसकी आकृति कैसे हुई? उल्टे यू के समान। तो अपन ने यही लिखा है, यह बड़ी आंत का सबसे बड़ा भाग है जो उल्टे यू आकार का होता है। अब कोलम को चार भागों में बांटा जा सकता है। अगर कोई गणित में तो आपने पढ़ा होगा, अगर कोई बढ़ते हुए अंक हो तो उसे तो अपन क्या कहते हैं? आरोही, और जो घटता हुआ उसे क्या कहते हैं? अवरोही। तो ये वाला भाग बढ़ता हुआ भाग है, ऊपर उठता हुआ भाग है, तो ये तो भाग क्या हो गया? आरोही। ये सीधा है, इसका मतलब अनुप्रस्थ, ये घटता हुआ है, इसका मतलब अवरोही, और ये वाला लास्ट वाला ये क्या कहलाएगा? सिग्माकार। तो यही अपन ने लिखा था, कॉलम को चार भागों में बांटा जा सकता है, आरोही, अनुप्रस्थ, अवरोही, सिग्माकार। समझ गए बात? तो ये बड़ी आंत का दूसरा भाग क्या हो गया? कोलम। बड़ी आंत का तीसरा भाग क्या है? रेक्टम। इस रेक्टम को हिंदी वर्ड भी याद रख लेना, मलाशय बोलते हैं। क्यों? अब इसके बारे में देखना। यह है बड़ी आंत का अंतिम भाग है। अब अंतिम भाग है, इसका मतलब इसके बाद जो भी मतलब यहाँ पाचन से संबंधित क्रिया पूर्ण हो जाती है, उसके बाद अपचित भोजन गुदा के माध्यम से बाहर निकल जाता है। ये बात अपन इसमें भी लिखेंगे। यह बड़ी आंत का अंतिम भाग है। यहाँ पाचन की क्रिया, पाचन की क्रिया पूर्ण हो जाती है और इसके बाद इसके बाद अपचित भोजन गुदा के माध्यम से शरीर से बाहर निकल जाता है, शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है।
अब इसका मतलब पाचन पाचन तंत्र से संबंधित सात अंग अपन ने लिखे थे, चर्चा करते हैं मात्र कितने अंगों की? छह अंगों की, सातवें अंग की कोई चर्चा होती नहीं। और उसके बाद में अपन ने लिखे थे पाचन से संबंधित ग्रंथियां। अब उन ग्रंथियों की चर्चा करेंगे अपन नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट वीडियो में। लाइट भी जा चुकी है और अपना आज का चैप्टर भी कंप्लीट हो चुका है, तो नेक्स्ट वीडियो में फिर से मुलाकात होगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।